तो दोस्तों देखिए, पिछले लेक्चर में हमने सीखा था यहाँ पे सम इफ़ और सम इफ्स के बारे में, लेकिन आज के लेक्चर में हम सीखेंगे वन स्टेप फर्दर, मतलब आज हम सीखेंगे COUNTIF और COUNTIFS के बारे में कि इसको आपने इफेक्टिवली कैसे यूज़ करना है excel में। तो स्टेप बाय स्टेप हमारे देखिए ट्यूटोरियल वीडियोस आ रही है excel की, ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाए excel की और आप अपना काम excel में बिल्कुल परफेक्टली करना शुरू हो जाए। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं, तो देखिए नीचे दिए जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलते रहे। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
आइए दोस्तों आज के ट्यूटोरियल में पढ़ते हैं COUNTIF और COUNTIFS के बारे में। लेकिन ये पढ़ने से पहले सबसे पहले समझ लेते हैं कि count function कैसे काम करता है। तो इसको समझाने के लिए देख लीजिए हमने डाटा प्रिपेयर किया है जहाँ पे हमने प्रोडक्ट्स लिखे हैं अलग-अलग और यहाँ पे लिखे हैं हमने उनके सेल्स रेवेन्यू। अब जैसे कि देखिए आपको नाम ही बता रहा है count function. Count function क्या काम करता है, चीज़ों को काउंट करना। मतलब जिन जिन सेल्स में आपने डाटा लिखा है उन सेल्स को ये काउंट करके आपके सामने वैल्यू डिस्प्ले कर देगा। अब जैसे कि अगर हमने काउंट करना है कि हमने कितने सेल्स में अपना डाटा लिखा है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं count function. तो जस्ट मैं प्रेस करता हूँ यहाँ पे इक्वल टू और लिख लेता हूँ यहाँ पे काउंट और ब्रैकेट यहाँ पे लगाता हूँ और अपनी रेंज सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि आपसे मांग रहा है वैल्यू। तो वैल्यू हम अपनी रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक और अपना यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं। एंटर प्रेस करेंगे तो इसने वैल्यू दे दी 18, उन उन सेल्स की वैल्यू जहाँ पे हमने डाटा एंटर किया है। मतलब अगर आपका डाटा कोई ब्लैंक सेल है बीच में, जैसे कि अगर मैं डिलीट कर दूं तो वो वाला डाटा आपका अपडेट हो जाएगा। सिंपली जो वैल्यूज जिस सेल्स में हमने लिखी है वही वाली वैल्यूज यहाँ पे काउंट होगी। इसी ढंग से दोस्तों अगर आप यहाँ पे काउंट करना चाहते हैं वैल्यूज जो कि टेक्स्ट की फॉर्म में है तो क्या आप count function की यूज़ कर सकते हैं, आइए देख लेते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं यहाँ पे अगेन इक्वल टू और यहाँ पे लिख लेते हैं काउंट और अगेन हम ब्रैकेट यूज़ करते हैं ओपन ब्रैकेट और अपनी जो रेंज है यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी सिलेक्ट कर लेते हैं और ब्रैकेट क्लोज करता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ तो इसने वैल्यू देखिए जीरो दी है। मतलब count function देखिए काउंट नहीं करेगा वैल्यू जो टेक्स्ट की फॉर्म में है। तो अगर आपने टेक्स्ट की फॉर्म में यहाँ पे वैल्यूज काउंट करनी है तो इसके लिए आपने यूज़ करना है काउंट ए फंक्शन। तो जस्ट मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, जो हमारा फंक्शन है यहाँ पे ऊपर, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे काउंट के आगे मैं ए लिख देता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ। तो इस बार देखिए इसने वैल्यू यहाँ पे काउंट कर ली है। आइए दोस्तों अब पढ़ते हैं कि COUNTIF का कैसे यूज़ करते हैं। अब जैसे कि देखिए count function तो देखिए काउंट करेगा, लेकिन COUNTIF क्या करेगा, COUNTIF करेगा काउंट लिंक कंडीशन के हिसाब से, मतलब जो भी कंडीशन आप चाहते हैं उस हिसाब से वो वाली वैल्यूज आपको काउंट करके देगा। तो इसके लिए दोस्तों जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद इक्वल टू प्रेस करता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ COUNTIF और यहाँ पे मैं लिखता हूँ ब्रैकेट। तो सबसे पहले पूछ रहा है आपसे रेंज, मतलब आप कहाँ से काउंट करना चाहते हैं। तो रेंज तो हमारी देखिए प्रोडक्ट की है, तो जस्ट मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक अपनी रेंज सिलेक्ट कर लेता हूँ। और अगेन यहाँ पे मैं कॉमा प्रेस करता हूँ तो इस बार आपसे मांग रहा है क्राइटेरिया, मतलब किस क्राइटेरिया के हिसाब से आप काउंट करना चाहते हैं। तो क्राइटेरिया हम चाहते हैं कि कीबोर्ड जहाँ जहाँ लिखा है, हम चाहते हैं कीबोर्ड हमने जहाँ जहाँ लिखा है वो काउंट होकर हमारे सामने वैल्यू आ जाए। तो जस्ट मैं यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में लिख लेता हूँ कीबोर्ड, ठीक है। और यहाँ पे मैं इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर लेता हूँ, ब्रैकेट क्लोज कर लेता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। तो इसने देखिए वैल्यू दे दी हमें सेवन, मतलब जहाँ जहाँ हमने कीबोर्ड लिखा था मतलब हमने सात बार अपने कीबोर्ड का यूज़ किया है। उसी ढंग से दोस्तों आप यहाँ पे COUNTIF यूज़ कर सकते हैं नंबर्स के लिए भी। तो जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि हमने 456 कहाँ कहाँ पे लिखा है और कितनी बार लिखा है, तो उसके लिए जस्ट मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ इक्वल टू और यहाँ पे लिख लेता हूँ COUNTIF और ब्रैकेट लिख के अपनी रेंज सेलेक्ट कर लेता हूँ। इस बार हमारी सेल्स रेवेन्यू की रेंज है, तो जस्ट मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, कॉमा प्रेस किया और इस बार जो हमारा क्राइटेरिया क्या है वो है हमारा 456, तो जस्ट मैंने 456 लिख लिया, अपना ब्रैकेट क्लोज किया और एंटर प्रेस किया तो आप देखेंगे यहाँ पे 456 हमने फाइव टाइम लिखा है, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इधर और लास्ट में। तो टोटल हमने फाइव बार लिखा और यहीं पे हमने फाइव वैल्यू भी डिस्प्ले हो गई है। अब दोस्तों अगर आपके पास मल्टीपल कंडीशंस हो, जैसे कि अगर आप चाहते हैं कीबोर्ड और माउस आप दोनों काउंट करके बताएँ कि हमने कितनी कितनी बार लिखा है, तो उसको भी आप COUNTIF की मदद से कर सकते हैं, मतलब आप COUNTIF function को ऐड भी कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं यूज़ करता हूँ इक्वल टू और लिखता हूँ COUNTIF, ठीक है, और अपना ब्रैकेट क्लोज करता हूँ। तो सबसे पहले जो हमारी रेंज है वो हमारी ये वाली है प्रोडक्ट की, तो मैंने इसको अगेन सेलेक्ट कर लिया, कॉमा प्रेस किया। अब ये पूछ रहा है आपसे क्राइटेरिया, तो क्राइटेरिया हमारा कीबोर्ड है, तो जस्ट मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कीबोर्ड, ठीक है, और अपना यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर लेता हूँ, ब्रैकेट क्लोज कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जो माउस है, ठीक है, वो भी हमें काउंट हो जाए, मतलब जितनी बार हमने माउस लिखा है। लेकिन इसको समझाने से पहले सबसे पहले मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे कीबोर्ड हमारा सेवन टाइम्स यहाँ पे लिखा गया है। लेकिन अब मैं चाहता हूँ माउस भी काउंट हो, तो जस्ट मैं यहाँ पे अगेन डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए ब्रैकेट के बाहर में यहाँ पे प्लस का निशान करता हूँ क्योंकि मैं ऐड करना चाहता हूँ। तो जस्ट मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ COUNTIF, इस बार अगेन मैं यहाँ पे ब्रैकेट लगाता हूँ और अपनी रेंज सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि कीबोर्ड से लेकर यहाँ पे पूरी रेंज, ठीक है। और अगेन मैं यहाँ पे कॉमा लगा के अपना क्राइटेरिया लिखता हूँ। इस बार क्राइटेरिया हमारा माउस, तो मैंने यहाँ पे माउस लिख लिया, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज किया और अपना ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर प्रेस किया तो इस बार देखेंगे माउस की वैल्यू भी यहाँ पे इसके साथ सम हो गई है। अब दोस्तों COUNTIF के मदद से आप यहाँ पे देखिए, अगर आप चाहते हैं वाइल्ड कार्ड्स का यूज करना तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप चाहते हैं जिन जिन लेटर्स के आगे आपने माउस लिखा है, मतलब ई लिखा है लास्ट में, तो वो लेटर्स आपके यहाँ पे काउंट हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों जस्ट मैं यहाँ पे लिखता हूँ इक्वल टू COUNTIF, ठीक है, और यहाँ पे अगेन ब्रैकेट करता हूँ, ब्रैकेट के बाद रेंज पूछ रहे तो हमने पूरी रेंज यहाँ पे सिलेक्ट कर ली। सिलेक्ट करने के बाद कॉमा प्रेस किया और इन्वर्टेड कॉमा में इस बार मैं लिखता हूँ यहाँ पे स्टार और ई और इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे क्लोज कर लेता हूँ। स्टार और ई हमने इसलिए लिखा है क्योंकि ये काउंट करेगा जो जो हमने लेटर्स लिखे थे जिनके आगे ई है, जो एंडिंग ई लेटर है, वो सारे आपके यहाँ पे काउंट कर देगा खुद ही ऑटोमेटिकली।
तो जस्ट मैं ब्रैकेट क्लोज करता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ, तो इसने सेवन बार दे दिया कि यहाँ पे जिन जिन लेटर्स के आगे ई है, ठीक है, वो यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो गए हैं। अब जैसे कि अगर मैं यहाँ पे कीबोर्ड के आगे भी ई लगा दूँ और एंटर प्रेस कर दूँ तो देखिए यहाँ पे लेटर्स एट आ गए हैं। तो इस ढंग से दोस्तों आप यहाँ पे COUNTIF का यूज़ कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों आप समझ लेते हैं कि COUNTIFS का कैसे यूज़ करेंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि COUNTIF का यूज़ आपका देखिए एक कंडीशन में होता है या एक से दो कंडीशन में, जहां आप कंडीशन को प्लस कर सकते हैं, लेकिन आप यही सेम चीज़ COUNTIFS की मदद से कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। अब जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ यहाँ पे हमारे पास डाटा लिखा है अलग अलग रेंज का, जैसे कि मंथ हो गया, प्रोडक्ट, कंट्री और सेल्स। अब मैं चाहता हूँ कि फरवरी में जितने भी मॉनिटर यहाँ पे सोल्ड हुए हैं वो सारे हमारे काउंट हो जाए, मतलब जो फरवरी में हमने जितने भी मॉनिटर सोल्ड किए हैं वो सारे काउंट हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों जस्ट मैं क्या करता हूँ, इक्वल टू प्रेस करता हूँ और इस बार मैं लिखता हूँ COUNTIFS का, ठीक है, एस लगा दिया, उसका ब्रैकेट लिया। इस बार पूछ रहा है आपसे क्राइटेरिया रेंज, तो फर्स्ट क्राइटेरिया रेंज है हमारी मंथ की, तो जस्ट मैं यहाँ पे मंथ सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे अगेन ब्रैकेट लगाता हूँ और इस बार हमारा जो क्राइटेरिया क्या है वो है हमारा फरवरी, तो जस्ट मैं लिख लेता हूँ फेब और यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे कॉमा लिखता हूँ। दूसरा है हमारा criteria range two. Criteria range two क्या है हमारा प्रोडक्ट का, जो कि मॉनिटर, तो जस्ट मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक अपनी प्रोडक्ट की रेंज यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे अगेन मैं कॉमा प्रेस करता हूँ और द क्राइटेरिया क्या है हमारा मॉनिटर, तो इन्वर्टेड कॉमा में यहाँ पे मॉनिटर लिख लेता हूँ। वैसे जितनी मर्जी आपकी कंडीशन हो, ठीक है, आप यहाँ पे लिख सकते हैं इसी ढंग से, जैसे कि मैंने दो कंडीशन यहाँ पे लिखी है। और उसके बाद मैं यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर लेता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। तो इस बार पूछा है कि इस बार इसने काउंट करके दिया है दो, मतलब फरवरी में जो मॉनिटर सोल्ड हुए हैं वो दो मॉनिटर सोल्ड हुए फरवरी के मंथ में। तो इसी ढंग से दोस्तों अगर आपके पास कोई मल्टीपल कंडीशन है तो आप COUNTIFS का यूज़ कर सकते हैं और अपनी वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और भी डिटेल में और अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों हमारे ऑनलाइन कोर्सेज यहाँ पे लॉन्च हो गए हमारी वेबसाइट पे creative learning by ritesh dot in, link दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो जस्ट आप हमारी वेबसाइट पे जाइए और जैसे ही हमारी वेबसाइट पे जाएंगे आपको यहाँ पे सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो जो लॉन्च हो चुके हैं। तो जिस कोर्स में भी आपने इनरोलमेंट करनी है उस पर क्लिक करके बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में आप इनरोलमेंट कर सकते हैं। तो जैसे आप इनरोलमेंट कर लेंगे आपको यहाँ पे बहुत सारी प्री रिकॉर्डेड वीडियोज़ मिलेंगी, टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगी, जिनको आप स्टेप बाय स्टेप सीख के अपनी नॉलेज को यहाँ पे एनहांस कर पाएंगे। खास बात क्या है इस कोर्स की कि जो भी आपको प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगी आप इसको लाइफ टाइम के लिए एक्सेस कर पाएंगे, मतलब अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो उसको आप बार बार यहाँ पे देख भी पाएंगे। और साथ ही में जो रिकॉर्डेड वीडियोस है ये आपको रेगुलरली अपडेट भी होते रहेंगी टाइम टू टाइम, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो दोस्तों अगर आपको एक वैल्यूबल नॉलेज मिल रही है एक वैल्यूबल प्राइस में, तो आपको इस कोर्स में ज़रूर एनरोलमेंट करनी चाहिए ताकि आप अपनी नॉलेज को एक स्टेप और बढ़ा के अपनी नॉलेज को एनहांस कर पाएँ। तो दोस्तों मिलते हैं इस कोर्स में, until then good bye, take care.